नमस्कार जन्वत की मुकार में अकस वागत है एस्ट जिले के थाना कल्यानपूरी की टीम ने एक शातिर आटो जो ग्रफतार किया है जिसके कबजे से दो चोरी की स्पूटी और एक टीय सार बराहद हुए एस्ट डीसिपी अपर्वा गुपता के अनुसार 21 जून को थाना कल्यानपूरी को सुचना मिली की एक व्यक्ति जिसका नाम रिजवान है चोरी की स्पूटी के साथ कॉंडली पुल के पास आनी वाला है सुचना के आधार पर इंस्पेक्टर मुकेश पालियान के मार्ख दर्शन में असिस्टंट सभ इंस्पेक्टर नरेश कुमार ने कॉंस्टिवल रगुविर सही के साथ कॉंडली पूल के पास दविश टीम बनाई मुकबिर के इशारे पर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर नरेश कुमार और कॉंस्टिबल रभुविर सहीने को व्यक्ति रिजवान उर्फ इम्रान उर्फ कुल्लू को स्कूटी सहीद पकड़ लिया जब उससे स्कूटी के बारे में पूछा गया तो वह कोई संतोष जनक जवाब नहीं दी सका स्कूटी की रजिस्ट्रेशन की जाच करने पर पता चला कि इसे थाना जामियानगर से चूरी की गई थी बाद में उसे गिरफतार किया गया आरोपी रिजवान की निशान देघी पर एक अन्यस कूटी कल्यानगपूरी के 18 ब्लोग की पार्किंग के पास से और एक टीयेस आर्स मशानगाट गाजीपूर के पास से बरामत की गई बरामत की गई स्कूटी थाना कल्यान पूरी दिल्ली में F.I.R. के तहत चूरी की गई थी अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो किर्पया चैनल सबस्क्राइब कर लें लाइक करें, सेर करें, कमेंट करें तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ नमस्कार